नमस्कार, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज इस वीडियो में मैं यह बताने जा रहा हूं कि होम्योपैथिक चिकित्सा में रोग के नाम का कोई महत्व नहीं है, सिर्फ लक्षणों का ही महत्व है। होमियोपैथी में रोग के नाम जान लेने से इलाज नहीं होता, इसे मैं एक उदाहरण के रूप में समझाऊंगा, तो आइए समझते हैं। एक महिला करीब 80 वर्ष की थी, मेरे पास शिकायत लेकर आई। उन्हें 25 वर्ष से आधे सिर में दर्द रहता था। दर्द सिर के दाएं भाग में और दाएं गाल में होता था। कनपटियों में भी तेज दर्द और शोले उठा करते थे। गाल में जो दर्द होता था वह एकदम उठता था। इस दर्द में ऐसी जलन होती थी मानो आग लगी हो। खाना खाते ही तेज दर्द हो जाता था, छूने पर भी दर्द बढ़ जाता था। खाना खाने के बाद दर्द में कमी आ जाती थी। ठंड लगने पर दर्द बढ़ता था, रात को भी दर्द बढ़ता था। याद रखिए, होम्योपैथिक चिकित्सा में इस प्रकार के मरीज के रोग का क्या नाम है यह जान लेने से कोई लाभ नहीं होता। रोग का इलाज बीमारी के नाम जान लेने से नहीं, उनके लक्षणों को ठीक से समझ लेने से होता है। इस रोगी के कष्ट को समझने के लिए पहले हमें यह जानना है कि दर्द का स्थान अर्थात लोकेलिटी क्या है, दिशा क्या है। दर्द सिर के एक तरफ होता था जो कि है दाईं तरफ। फिर हमें देखना है कि दर्द का स्वभाव क्या है। इस रोगी में दर्द एकदम आता है, वह तेज है, तीखा है, गोली सी लगती है, दर्द के साथ जलन भी है। इसके बाद दर्द के विषय में हमें यह जानना है कि किन अवस्थाओं अर्थात किन कंडीशन में रोग घटता है, किन में बढ़ता है। इस रोगी का दर्द चबाने से बढ़ता है, जरा सी गति से या छू देने से भी बढ़ता है, रात को भी बढ़ता है। अगर किसी एलोपैथ से बातचीत हो तो वह इन सब बातों को फिजूल कहेगा। उसके लिए एक ही शब्द काफी है, स्नायु शूल का दर्द। चाहे वह दाएं हो चाहे वह बाएं हो, दोनों तरफ हो, दिन को हो रात को हो, इन सब बातों के लिए उनके पास कोई महत्व नहीं है, उनके लिए यह सब फिजूल है। होमियोपैथी के लिए दवा के नाम का महत्व नहीं है, इन्हीं लक्षणों का महत्व है। मेटेरिया मेडिका को जिसने अच्छी तरह से याद किया है वह जानता है कि लाइकोपोडियम वह दवा है जिसका दाएं भाग पर प्रभाव है, दर्द एकदम उठता है, खाने छूने तथा हरकत से दर्द बढ़ता है, रात को 8 बजे भी इसका प्रभाव है। मेटेरिका मेडिका में सिर, चेहरा, दांत आदि के प्रकरणों को ढूंढने से यह औषधि हाथ में आ सकती है। इस रोगी को लाइकोपोडियम 200 की बस एक ही मात्रा मैंने दी और 2 महीने बाद रोगी ने कहा कि दर्द जादू की तरह ठीक हो गया। इस वीडियो में मैंने जो बताया है, कहने का तात्पर्य सिर्फ इतना था कि रोग का नाम जानने की कोशिश ना करके सिर्फ और सिर्फ लक्षणों पर ही ध्यान देना होता है। रोग का नाम कोई भी हो, वह कितना भी पुराना हो, लक्षण पकड़ में आ जाए, लक्षण की दवा पकड़ में आ जाए तो इलाज जड़ से हो जाता है।
आशा है आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। हमसे जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें ताकि दूसरे भी इससे लाभ प्राप्त कर सकें। अगर वीडियो देखने के बाद भी समझने में परेशानी आ रही हो या आप ट्रीटमेंट करवाना चाहते हैं या आप अपने एड्रेस पर दवा मंगवाना चाहते हैं तो मेरे WhatsApp number nine double zero six two four two six five eight पर भी हमसे आप संपर्क कर सकते हैं। दवा आपको किसी भी होम्योपैथिक शॉप पर मिल जाएगा। याद रखें, दो दवा लेने के बीच हमेशा 10 से 15 मिनट का गैप दें। खाना खाने के आधे घंटे पहले या आधे घंटे बाद ही दवा लें। कच्चा प्याज और खट्टी चीज़ों का सेवन ना करें। W S I, Reckeweg, S B L, Edel किसी भी कंपनी का दवा आप ले सकते हैं, सभी अच्छी हैं। धन्यवाद।